35 लाख की लूट का हुआ खुलासा पांच आरोपी को भी किया गया गिरफतार गोरकपुर गोरकपुर कोटवाली थाना शेतर के दुर्गाबाडी खाटू सेल्स कॉर्पोरेशन से विगत दिनो 45 लाख रुपे नगत सोने वद चांदी के सिक्कों के चोरी की घटना का पुलिस ने खुलासा कर दिया गटना में शामिल 5 आरोपियों को गिरफतार कर लिया गया एससपी गोरकपुर डॉक्टर गोरफ ग्रोवर ने प्रैसवारता के दौरान गटना का खुलासा करते वे बताया कि चोरी किये गए 36,61,000 नगत एक सोने वद दो चांदी के सिक्कों को बरामत करने के साथ ही घटना में प्रयुक्त एक मोटरसाइकल, एक स्कूर्टी और 5 मुबाइल फोन बरामत किया गया वहीं विभाग यसूतरों से मिली जानकारी के अनुसार घटना को अंजाम देने के बाद अभ्युक्तों ने पुलिस को गुमराह करने के लिए पूरे शेहर का चक्कर लगाया और 2-3 जगह कपड़े और गाड़ी बदली ताकी कैमरों की नजर से बचा जा सके गटना का खुलासा करने में ऑपरेशन त्रीनेत्र के दौरान विभिन चौराहो और मकानों पर लगे कैमरों की महतवपून भूमिका रही साथी पूरी गटना को सीसी कैमरों के डीबी आर की रिकॉर्डिंग का गहन अध्यान करने वाली टीम में शामिल उपनिरिक्षक सुशील चौरसिया अर्विंद राय और क्राइम ब्रांच के मनीश यादफ की टीम के साथियों ने भरपूर मेहनत और इमानदारी से अपने काम को अंजाम तक पहुँचाया देखे जनपत गोरफपुर के ठाना कुतवाली चेतर में 21 बटा 22 की रात को एक इलेक्ट्रिकल के समान के होलसेलर हैं उनके यहां से एक चोरी की नकमजनी की सूचना प्राप्त होई थी घटना सलका निरिक्षन और वादी से प्राप्त जानकारी के अनुसार ये पता चला कि रात के समय पे कुछ व्यक्तियों दोरा आकर उनके गुदाम का ताला तोड़ा गया और उनके वहां ऑफिस में रखे 45 लाग से ज़्यादा जो कैश और कुछ सोने और चांदी के सिक्के थे उनको वहां से चुरा लिया गया है इस घटना की गंभीरता को समझते हुए क्योंकि ये शेहर के कुटवाली थाना चेतर में हुई थी और तेहारों से के सीजन में और मुक्तेहार से जस्क पहले हुई थी वहापारी के साथ घटना थी इसकी गंभीरता को देखते हुए एस्पी सिटी साब के निर्देशन में सीओ कोतवाली स्वाट टीम, ठाना की टीम और सर्वलांस की टीम इसको इसमें लगाया गया डेली इसकी मॉनिटरिंग की गई विशेश रूप से घटना करने से पहले और घटना करने के बाद जो अपराधियों का मॉवमेंट था उसको CCTV कैमरास के माध्यन से ट्रैक किया गया 200 से ज़्यादा CCTV कैमरास की फुटेज ली गई 200 से ज़्यादा की फुटेज है उसका परिक्षन किया गया इसके अतरिक जिस वाहन से ये लोग आये थे उन वाहनों के समन्द में भी ऐसे कितने वाहन पूरे चेतर में सेल हुए है उनका भी वेरिफिकेशन कराया गया इसके अतरिक कौन से ऐसे गैंग है जिनके दोरा इसी घटना पूर में की गई है उनको ट्रैक किया गया इन सारी चीजों को संग्यान में लेते हुए ये जिरो डाउन किया गया कि ये पर्टिकुलर गैंग इसके तो गटना की गई है उनके जब मेंबर्स को अरेस्ट किया गया तो इस घटना का सफल अनावरन हुआ है इस घतना में तोटल छे लोगों द्वारा इसे लोग इसमें घतना कारिफ करने चारलोगों द्वारा एक्च्वल घतना की गई थी दो लोगों द्वारा मुख्री इसकी की गई थी जो कि पूर परमचारी है उसी जगा का का इस घतना में जो कैश है Elias इसके कुल बरामद गी हुई है कुछ लोग अभी भी इसमें मांचित हैं जनके लिए अभी टीम लगी हुई है बाकी की रख्म उनसे भी बरामद किया जाने की आगे प्रयास किया जा रहा है जो सोने और चांदी के सिक्के थे वो भी बरामद हुए है जो वहिकल इनके द्वा जाएगी इनके विरुद गैंग्स्टर की कारवाई भी प्रस्तावित है और इस पूरे जो गैंग है जो लोग इसमें शामिल हैं का गैंग पंजीकरन भी किया जाएगा ताकि आगे से कुछ घटना ना कर पाएं मैं इस पूरी टीम को बहुत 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 बढ़ाई देता हूं कि इनके द्वारा अतक मेहनत से इस घटना का अनावरन किया गया है जो इस घटना के वादी है उनके द्वारा डे वन से और आज तक हमें भरपूर सहयोग मिला उन्होंने पुलिस पर विश्वास किया उनको बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं टीम की मेहनत को देखते हुए एडीजी जोन सर द्वारा डीजी सर द्वारा और हमारे इस तर से कुल एक लाग रुपए का रिवार्ड पुरी टीम के लिए घुशित किया गया